Hello everyone, welcome back to my channel in another video. देखिए, आप लोगों को इंतजार है काफ़ी स्टूडेंट का कि AKTU की बी फार्मा की Counselling कब से स्टार्ट होने वाली है। इस video में हम उसी के बारे में ए टू जेड Process जानने वाले हैं कि Counselling जो है कब से स्टार्ट होगी और जब Counselling स्टार्ट होगी ना तो सबसे पहले जो आपको क्या करना है और Step-by-step सारा का सारा Process क्या रहेगा, कैसे फीस पेमेंट करना है, कैसे आपको चॉइस फिलिंग करनी है, कब कौन सी प्रक्रिया होगी, इन सारे चीज़ों के बारे में डिटेल में डिस्कस कर रहे होंगे इस video के अंतर्गत, ठीक है। और साथ ही साथ हम ये भी जानेंगे किस दिन से Counselling स्टार्ट होने वाली है। तो स्टूडेंट, video को शुरू से लास्ट तक देखना और आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना, जिससे आपको हर एक video की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। देखिए, जैसे आप लोग आते हो यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट पर, ठीक है, तो यहाँ पर ना अलग-अलग कोर्स की Counselling जो है स्टार्ट हो गई है, like B tech, M B A, M C A, इन सारे जो है कोर्स की Counselling स्टार्ट हो गई है। लेकिन बी फार्मा वाले सेक्शन में आप जब भी जाते हो तो देखो यहाँ पर B pharm first year counselling 2024 लिखा हुआ है, लेकिन opening and closing rank UP TET 2023 यानी कि 2023 का डाटा यहाँ पर पड़ा हुआ है। साथ ही साथ यहाँ पर इन्होंने प्रॉस्पेक्टस जो है रिलीज़ कर दिया है। इस प्रॉस्पेक्टस में बेसिकली बात किया गया है कि आखिर जो है कौन-कौन से डोमेन सब्जेक्ट वाले अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। सिंपल सी चीज़ें दी गई हैं कि कौन-कौन सा डोमेन सब्जेक्ट वाले अप्लाई कर सकते हैं, एलिजिबिलिटी मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगी, इन सभी चीज़ों के बारे में डिटेल में इस video में आई I mean mean, इस इंफॉर्मेशन ब्रोशर में बात की गई है, ठीक है। तो देखो होता क्या है, आपको क्या करना है स्टूडेंट, आपको अभी वेट करना है। कब तक वेट करना है तो देखो मैं आपको बता दूं। देखो अभी क्या है ना कि सेकेंड राउंड की Counselling जो है स्टार्ट हो गई है अलग-अलग कोर्स के लिए, ठीक है। सेकेंड राउंड की जो है Counselling स्टार्ट हो गई है अलग-अलग कोर्स के लिए। अब यहाँ पर आपको क्या करना है कि बी फार्म की कब स्टार्ट होगी, आपका सबसे ज़्यादा जो सवाल है वो यही है कि बी फार्म की कब तक जो है स्टार्ट होगी। तो देखिए स्टूडेंट, आज जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, आज है ट्वेंटी, ठीक है, क्या आज है बीस तारीख। तो आप लोग ये चीज़ मान के चलो, इंश्योर कर लो कि इस वीक में यानी कि ट्वेंटी सेवन तक Counselling जो है यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगी, ट्वेंटी सेवन तक Counselling स्टार्ट हो जाएगी। अब आप लोग सोचोगे कि मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, कोई प्रूफ है क्या इस बात का? तो देखो मैं बताता हूँ मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ। इसके पहले यानी कि दो हज़ार तेईस में जो Counselling स्टार्ट हुई थी ना, दो हज़ार तेईस में, वो कब हुई थी? तो जब इन्होंने बीटेक की Counselling स्टार्ट की थी, बीटेक की, उसके, आ, उसके अठारह दिनों के बाद, अठारह दिनों के बाद जो है Counselling जो है स्टार्ट हो गई थी। मैंने अपने चैनल पर video भी डाली थी प्रॉपर जो है Step-by-step हर चीज़ को लेकर के और फॉर्म फिलअप को भी लेकर के।
तो आपको पता है कि दो तारीख को जो है ना इन्होंने Counselling अपनी स्टार्ट की है, ठीक है, बीटेक कोर्स के लिए और जितने भी यूजी कोर्सेज हैं। और अभी देखो आज ट्वेंटी यानी कि बीस तारीख हो गया, अठारह दिन ऑलमोस्ट पूरे हो गए हैं। लेकिन हमें मान के चल रहे हैं, चूँकि बीच में कई सारी छुट्टियां भी थी, हमें मान के चलेंगे चलेंगे कि पाँच से छः दिन और लेट हो जाएगा, ठीक है। तो ट्वेंटी सेवन तक आप लोग मान के चलो इनकी वेबसाइट पर कुछ ना कुछ नोटिफिकेशन आने वाला है और आपको देखने को मिलने वाला है बी फार्म Counselling से रिलेटेड, ठीक है स्टूडेंट। तो ये तो बात हो गई कि Counselling जो है कब से स्टार्ट होगी, आपका सबसे बड़ा डाउट था वो क्लियर हो गया होगा I think. अब बात ये आती है कि कैसे कैसे पार्टिसिपेट करना होता है, ठीक है। तो देखिए Counselling में सबसे पहले आपको एक फॉर्म फिलअप करना होगा। जब भी Counselling स्टार्ट होगी ना, मैं वीडियोज लेकर के आऊँगा, आपको क्या करना रहेगा, एक फॉर्म फिलअप करना रहेगा। फॉर्म का जो चार्ज रहेगा स्टूडेंट वो वन थाउजेंड रुपी रहेगा, ठीक है, वो वन थाउजेंड रुपी रहेगा, ठीक है। फॉर्म का जो चार्ज रहेगा वो वन थाउजेंड रुपी रहेगा। अब यहाँ पर आपको एक चीज़ मैं बता दूँ, देखो आपका एक बहुत ज़्यादा डाउट है वो ये है कि जिन लोगों ने फॉर्म को फिल करते समय, ठीक है, जिन लोगों ने फॉर्म को फिल करते समय अगर ए के टी कॉलेज जो है चूज नहीं किया था तो क्या उनका एडमिशन नहीं होगा क्या? तो देखिए कुछ यूट्यूबर कह रहे हैं कि उनका जो है एडमिशन नहीं हो पाएगा, ठीक है, वो पता नहीं किस डेट ऑफ बेस पे कह रहे हैं। लेकिन देखो पिछले साल मैंने Counselling की थी, मैं आपको बता दूं पिछले साल मैंने स्टूडेंट की Counselling की थी, ठीक है, उसमें उन्होंने जो है पिछले साल जो है ए के टी फॉर्म में नहीं भरा था, ठीक है, ए के टी फॉर्म में नहीं भरा था। अब स्टूडेंट आप खुद सोचो, जब स्टूडेंट फॉर्म को फिल कर रहे होंगे, ठीक है, तो उनको तो नहीं पता है ना कि कौन कौन से कॉलेज में क्या है, ए के टी में कितने सारे कॉलेज हैं, और आपको पता है कि ए के टी में पूरे के पूरे तीन सौ पचास कॉलेज हैं। यानी कि अगर बच्चा ए के टी का अगर फॉर्म में अपने मेंशन नहीं किया होगा फॉर्म फिल करते समय सी यू ई टी का, तब तो तीन सौ पचास कॉलेज से वंचित रह गया। इसका मतलब तो यही हुआ ना। तो स्टूडेंट देखो यूनिवर्सिटी जो है इतना बड़ा जो है गैप नहीं रखेगी। जिन भी स्टूडेंट को ने फॉर्म को फिल नहीं किया था ए के टी का, तो ऑब्वियसली वो जो है फॉर्म को फिल कर सकते हैं, ठीक है। अब ऐसा मैं इतने कॉन्फिडेंस के साथ क्यों कह रहा हूँ, इस बात को मैं आपको क्लियर करता हूँ, मैं ऐसा क्यों कह पा रहा हूँ। तो देखिए स्टूडेंट, आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे जो ये इंफॉर्मेशन ब्रोशर आया है ना, इंफॉर्मेशन ब्रोशर, इसमें ये चीज़ कहीं भी मेंशन नहीं है कि जो स्टूडेंट जो है सी यू ई टी के एग्ज़ाम में, ठीक है, कॉलेज को चूज किए थे ए के टी, वही फॉर्म को फिल कर सकते हैं। आप लोग देख पा रहे होंगे ये इन्फॉर्मेशन ब्रोशर जो है 2024 का है, तो इसमें कहीं मेंशन ही नहीं है ये चीज़। तो देखो अगर मेंशन नहीं है ना तो इसका मतलब यही होता है जनरली कि फॉर्म को आप लोग फिल कर सकते हो, क्योंकि आप लोग खुद ही सोचो यूनिवर्सिटी ये चांस थोड़े लेगी यार कि 350 कॉलेज की जो है फॉर्म ना भर पाएँ और अदर स्टूडेंट जो है जो है कॉलेज में पार्टिसिपेट करने से जो है वंचित रह जाएँ, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो आप लोग जो है इंतज़ार करो, आप लोग फॉर्म फिल कर सकते हो, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। तो आप लोग जो फॉर्म को फिल करोगे ना तो वन थाउजेंड रुपये आपको देना पड़ेंगे, ठीक है।
अब देखो होता क्या है, जब आप लोग यहाँ पर वन थाउजेंड रुपये पे करोगे उसके बाद से क्या होगा, आपको जो एक चॉइस फिल ऑप्शन आएगा, ठीक है, चॉइस फिलिंग का ऑप्शन आएगा। अब चॉइस फिल में आपको टोटल जो है 350 प्लस कॉलेजेस हैं। आपको लिस्ट कहाँ से चेक करनी है मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो गाइस आप लोग देख पा रहे होंगे ये मेरी वेबसाइट है W W W dot pharma view online dot com. जैसे आप लोग इस पर आओगे तो मैंने जो है ना A K two pharmacy college list का एक आर्टिकल लिख रखा है। ओके, जैसे आप लोग इसको क्लिक करोगे तो आपके सामने जो है पूरी की पूरी ये देखो, पूरी की पूरी जो है 350 प्लस कॉलेज की लिस्ट आ जाएगी। कितने? 350 प्लस कॉलेज की लिस्ट आ जाएगी। अब आप लोग यहाँ पर आकर के चेकआउट कर सकते हो कि कौन-कौन से कॉलेजेस जो हैं यहाँ पर हैं। इस जो है लिंक को मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप लोग वहाँ से सिंपली चेकआउट कर सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट, यहाँ पे देखो ओपन नहीं हो पा रहा है, लेकिन यहाँ पर 350 प्लस कॉलेजेस हैं जो आप लोग चेकआउट कर सकते हो आकर के वेबसाइट पर। ठीक है, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसका लिंक दे दूंगा। ओके, चलो अब बात ये आती है कि आप लोग कॉलेज तो देख लोगे, चॉइस फिलिंग कर लोगे। ठीक है, आपको चॉइस फिलिंग करनी है। ठीक है, उसके बाद से कुछ दिन बाद जब चॉइस फिलिंग करके लॉक कर लोगे, ठीक है, लॉक करने के बाद आपका जो है अलॉटमेंट लेटर आएगा। कितना? अलॉटमेंट लेटर आएगा। अलॉटमेंट लेटर आने के बाद आपको अगर जो सीट मिलेगा, अगर आपको पसंद है तो आप लोग उसको फ्रीज कर सकते हो। ठीक है, फ्रीज कर सकते हो। फ्रीज करने का मतलब ये हुआ कि जो आपको सीट मिला है वो आपने ले लिया है, अब जो है आपको कोई और नेक्स्ट राउंड में सीट अलॉट नहीं होगी। एक ऑप्शन होता है फ्लॉट का, ठीक है, F L O A T. अगर फ्लॉट करते हो तो उसका मतलब ये होता है कि आपको जो कॉलेज मिला है वो आपको पसंद नहीं है और आप लोग नेक्स्ट राउंड यानी कि सेकंड राउंड के लिए अपग्रेड कराना चाहते हो। ठीक है, तो इस तरीके से कुछ ना कुछ आपको ऑप्शन मिलते हैं जो आप लोग ऑप्शन अवेल कर सकते हो। और अगर आपको मिला हुआ सीट पसंद है तो आप लोग उसको लॉक करके और आप लोग अपने कॉलेज में एडमिशन जो है ले करके और पूरा फीस का जो है पेमेंट कर सकते हो। यही सारा का सारा Process होता है जो मैंने इन शॉर्ट में बताया है आपको, इससे आगे कुछ नहीं होता है Process में। और देखो मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूँ स्टूडेंट, जो भी आपको डाउट है ना आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ लेना, मैं जो आपका रिप्लाई करूँगा। ठीक है, तो यही इन्फॉर्मेशन थी आप इस video में, मिलेंगे नेक्स्ट video में।